हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Welcome to AffairsCloud, we learn to lead. मेरा नाम है विकास और आज का सेशन बहुत ही अच्छा होने वाला है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम स्पोर्ट्स से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट current affairs डिस्कस करने वाले हैं। January मंथ के बहुत अच्छे क्वेश्चंस होने वाले हैं। पेन पेपर साथ लेके चलिएगा, नोट डाउन करते चलिएगा, एकदम वन लाइनर फॉर्मेट में है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, बहुत हेल्पफुल रहने वाली है आपके लिए। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दें, लिंक को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो उसको ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारी एक ऐप है कैरियर्स क्लाउड के नाम से, जो आप प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, आपके पास ऐसा पेज खुलेगा एक। उस पर आपको जाके अपनी गूगल आईडी से आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद ही जैसे ही आप लॉगिन करके अपनी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो आपको एक विंडो ऐसी दिख जाएगी। इस विंडो में आपको देखेंगे तो आपको current affairs का एक सेक्शन दिखेगा। यहाँ पे आपको current affairs, इस पर क्लिक करते ही आप हमारे current affairs के सेक्शन में आ जाएंगे। हमारा current affairs का जो सेक्शन है, जो हम आपको कोर्स प्रोवाइड करते हैं एप्लीकेशन में, बहुत अच्छा कोर्स है। आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। टू मैं आपको बता देता हूँ, ये कोर्स ऐसा है कि आपको कम से कम एक ही क्वेश्चन आप कम से कम चार से पाँच बार रिवाइज करेंगे, इतना हेल्पफुल रहने वाला है आपके लिए। देखते हैं हम आपको क्या प्रोवाइड करते हैं। हम आपको current affairs Hindi में प्रोवाइड कर रहे हैं और हिंदी के साथ साथ हम इंग्लिश में भी प्रोवाइड करते हैं। जो कंटेंट होता है वो भी हिंदी में लिखा होता है। पहली चीज़, हम आपको डेली current affairs प्रोवाइड कर रहे हैं। डेली PDF मिलेगी आपको, डेली आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में मिलेगा, ठीक है। आपको डेली के बीस क्वेश्चन मिलेंगे जिसको पढ़ के आप जिसकी अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं और ये बहुत हेल्पफुल होता है रिवीजन में। क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे आपको current affairs के, current affairs format, question answer के फॉर्मेट में। फिर ऐसे ही आपको वीकली मिलेगा, जो आपके पूरे वीक के क्वेश्चंस, आप डेली क्वेश्चंस आपको PDF मिलेगी, उनमें से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनका आपका एक तो क्विज हुआ करेगा हर वीक। पचास क्वेश्चन का क्विज बहुत होता है आपको, पचास क्वेश्चन वीक के मतलब सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गए। उसके साथ साथ क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको हिंदी की ई बुक प्रोवाइड होगी, जिसमें आपको सारे पैराग्राफ वाइज या फिर एक क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको सारे वीक के current affairs मिलेंगे। ऐसे ही फिर तीसरा हम आपको प्रोवाइड करेंगे मंथली PDF. PDF आपकी हिंदी में ही होगी, आपको टॉप हंड्रेड क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे, ठीक है। जो पूरे महीने के सौ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो आपको एक PDF प्रोवाइड की जाएगी, उसमें मिलेंगे। वो आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में भी प्रोवाइड होंगे। तो आप देख रहे हैं हम आपको कितनी अच्छी चीज़, और ये आपका पूरा एक साल का कोर्स होता है। आपको दो कोर्स के ऑप्शन मिलेंगे, एक तो होगा फॉर वन ईयर, एक होगा फॉर टू ईयर। अगर आप न्यू एस्पिरेंट हैं, आपको मतलब अभी आपने प्रिपरेशन जस्ट स्टार्ट की है, तो I will suggest आप दो साल का कोर्स परचेज करें। बट आप एक रेगुलर एस्पिरेंट है और पढ़ रहे हैं तो आप एक साल का कोर्स भी परचेज कर सकते हैं।
इंपॉर्टेंट थिंग इसकी बात ये है कि हम आपको अलग बैंकिंग अवेयरनेस के भी क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं। बैंक से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चंस होंगे सब इसमें हम अपना कोर्स में कवर कर देते हैं। बहुत अच्छा कंटेंट होता है, कंटेंट में आपको कोई शिकायत नहीं होगी एंड डेली अपडेट होता है, आपको डेली PDF मिलेंगी, उसकी भी कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है आपको, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे तो हम वेरियस एग्जाम्स की PDF भी प्रोवाइड करती हैं जो आपको आगे क्वेश्चंस, आप आगे पेपर सॉल्व करने में बहुत हेल्प मिलेगी। अब कुछ क्वेश्चंस होते हैं जैसे कि कई सारे इंपॉर्टेंट डेज हो गए महीने के, फिर बुक्स और ऑथर्स, कौन सी बुक रिलीज हुई है, कौन सी ऑथर ने क्या बुक अभी पब्लिश की है, फिर उसके बाद इंडेक्सेस हो गए, रिपोर्ट्स हो गई, ठीक है, फिर कोई फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया है या कोई योजना आई है, तो ये काफ़ी सारे टॉपिक्स होते हैं। तो ये टॉपिक वाइज Current Affairs भी हम आपको 20 टाइप के PDF प्रोवाइड करते हैं जिसमें 20 अलग-अलग टॉपिक्स होते हैं और ये आपको हर महीने अपडेट होती रहती हैं ये चीज़। तो सोचिए आपको कितना अच्छा क-, पैकेज मिल रहा है, कितना अच्छा कोर्स मिल रहा है, ठीक है। इसके अलावा देखो कितनी सारी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं हम आपको। इसके अलावा स्टेट Current Affairs, हर स्टेट के Current Affairs भी आपको इंडिविजुअली प्रोवाइड होते हैं इसके साथ, ठीक है। तो देखिए हम आपके लिए कितनी मेहनत कर रहे हैं, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ सब्सक्राइब बटन दबाना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसके अलावा आपको कोर्स का तो हम मैंने बता दिया कि कोर्स परचेज करना है, क्या कोर्स होगा। अब आपके लिए एक बहुत हेल्पफुल चीज़, जैसे ही आप कोर्स को परचेज करते हैं एंड आप चेकआउट करने वाले होते हैं ना, तो आप Vikas10 प्रोमो कोड यूज़ कीजिए। Vikas10 यूज़ करते ही जैसे आप प्रोमो कोड में डालेंगे ना तो आपको सीधा 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। एक्स्ट्रा 10% वहाँ पे जो डिस्काउंट होगा वो अलग होगा, लेकिन उसके अलावा आपको टोटल 10% आपकी जो फाइनल वैल्यू होगी ना उस पर डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो सीधा आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा हमारा कोड यूज करते ही। चलो अपनी वीडियो फिर स्टार्ट करते हैं। In today's video, we'll be looking at the important current affairs related to the sports of January 2021. The questions will be very important, so do watch the video till the end as it will help you a lot for preparing in your upcoming exams. Do like the video, share it with your friends, and if you haven't subscribed to our channel, do subscribe. तो आइए फ्रेंड्स अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जो पहला टॉपिक आज हम देखेंगे स्पोर्ट्स से रिलेटेड वो है border Gavaskar series. Border Gavaskar series, ये एक क्वेश्चन आपको पता है ये कैसे फ्रेम हो सकता है। क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि बॉर्डर गावस्कर सीरीज किस गेम से रिलेटेड है, सबसे पहली चीज तो ये आपको पता होना चाहिए ये क्रिकेट से रिलेटेड है। रूल्स पूछ सकते हैं आपसे क्रिकेट के, आपसे ट्रॉफीज का नाम पूछ सकते हैं, जो इवेंट्स चल रहे हैं उनका पूछ सकते हैं, ठीक है। तो बॉर्डर गावस्कर सीरीज किन किन के बीच में थी अगर क्रिकेट में हुई तो ये इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो हमारी सीरीज हुई क्रिकेट की, उसको बोलते हैं बॉर्डर गावस्कर सीरीज। अगर हम बात करें इस बार इंडिया से जो कैप्टन रहे इंडियन टीम के, वो थे अजिंक्य रहाणे, वो थे अजिंक्य रहाणे, ठीक है। विराट कोहली को इस बार थोड़ा रेस्ट दिया गया in the absence of Virat Kohli, जिन्होंने पहला टेस्ट मैच ही खेला था। Next, India created history by defeating Australia for the first time at the Gabba in 32 years. ये मतलब हिस्ट्री क्रिएट करी है यहाँ पे। किस चीज़ की हिस्ट्री बनाई है देखते हैं कि इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को डिफीट कर दिया इन 32 इयर्स पहली बार। कहाँ पे? गाबा में, ठीक है। ये एक हिस्ट्री भी बनी है यहाँ पर। Next, the Border Gavaskar Trophy is a test series played between India and Australia since 1966, 1996 to 1997। मतलब ये एक टेस्ट सीरीज है हमारी, और ये जो खेली गई है ये 1996-97 में स्टार्ट हो गई थी और अभी तक कंटिन्यू चलती आ रही है। मतलब स्टार्ट डेट आपकी ये है, ठीक है। नेक्स्ट देखें, the Border Gavaskar Trophy was already with Indian team at it has won the series held in India in 2016-17 and its maiden series win in Australia in 2018-19 में उन्होंने जीता। Pat Cummins was adjusted as the player of the series for picking up 12 wickets in the series. कौन? Pat Cummins. Pat Cummins को मैन ऑफ द या प्लेयर ऑफ द सीरीज के खिताब से सम्मानित किया गया। किनको? पैट क्यूमिन्स को। क्या बने हैं ये? Player of the series, player of the series. Alright, next Mulagh medal की बात करते हैं हम। ये इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट मार्क करके चलिएगा इसको। मुलग मेडल, हमारा मुलग मेडल किन को मिला है? मुलग मेडल इंडिया में, मुलग मेडल इंडिया से जो मिला है अजिंक्य रहाणे को बने हैं first recipient of Mughal medal. किनको मिला? ये मिला आपके अजिंक्य रहाणे को। यही इंडियन टीम के कैप्टन थे ड्यूरिंग दिस सीरीज, तो अजिंक्य रहाणे को मुलग मेडल मिला। इंपॉर्टेंट है, मार्क करके चलिएगा, ठीक है। फिर आफ्टर कब मिला इनको? Man of the match at the Boxing Day test held at MCG ground.
नेक्स्ट चीज, मुलक क्या है? मुलक जो मेडल हम दिए जाते हैं किस लिए दिया जाता है? It is the name of former Australian cricket team captain Johnny Mullagh. ये जो मुलक मेडल है ये आपका फॉर्मर ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम के कैप्टन थे जॉनी मुलक, उनके नाम पे दिया जाता है। He was the first cricketer who captain the 1868 Aboriginal cricket tour of England. जो पहला टेस्ट क्रिकेट टूर था ना इंग्लैंड का नाइन एटीन सिक्सटी एट में, तब वो कैप्टन थे इन इंग्लैंड टीम के, ठीक है, जॉनी मुलग, तो उनकी याद में दिया जाता है। तो अगर हम इनको देखें तो ये जो दिया जाता है जॉनी मुलग, ये कैप्टन रहे थे 1868 में। कब? 1868 में जो इंग्लैंड की टीम टेस्ट क्रिकेट मैच खेलने गई थी उस टीम के कैप्टन रहे थे, ठीक है। नेक्स्ट चीज देखते हैं। Cricket Australia has earlier announced that the player of the match of the Boxing Day test will be the awarded with the Mullagh medal. ठीक है, तो देखिए अभी रिसेंटली क्या पढ़ा हमने कि अजिंक्य रहाणे जी को मुलग मेडल से सम्मानित किया गया। क्यों? क्योंकि ये मैन ऑफ द मैच रहे थे बॉक्सिंग डे टेस्ट सीरीज के, जो man of Boxing Day test match हुआ था उसके मैन ऑफ द मैच रहे थे। तो ये पहले से ही अनाउंस कर दिया था क्रिकेट ऑस्ट्रेलियन टीम ने, मतलब उनके बोर्ड ने, कि जो player man of the match रहेगा बॉक्सिंग डे टेस्ट का उनको मुलग मेडल से सम्मानित किया जाएगा। तो वो मैन ऑफ द मैच रहे अजिंक्य रहाणे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Claire Polosak became the first women to officiate at the men's test match. Claire Polosak important, ये भी मार्क करके चलिएगा। क्या? क्लेयर पोलोसेक, क्लेयर पोलोसेक ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये पहली वीमेन बनी है, फर्स्ट वीमेन। किस लिए? Officiate at men's test match, मतलब जो एम्पायर होते हैं या जो ऑफिशियल्स होते हैं, थर्ड एम्पायर होते हैं, तो उनमें क्लेयर पोलोसेक ने ऑफिशिएट करा मेंस क्रिकेट टेस्ट मैच में। First women to officiate at, at men's test match, men's test match. ठीक है, फिर ऑस्ट्रेलियन की थी ये, ये ऑस्ट्रेलिया से है, ये भी याद रखना। क्लेयर पोलोसेक आपकी ऑस्ट्रेलिया से है। ठीक है, she took up the role of the fourth umpire, आ गया ना, ऑफिशिएट बनी और वो क्या बनी? Fourth umpire.
उनको फोर्थ एम्पायर बनाया गया बिटवीन इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो मैच हुआ। Fourth umpire is usually appointed by the home cricket board for the nominees to the international panel of the ICC umpires. ठीक, अलग चीज देखते हैं, हो गया क्लेयर पोलोसेक का। इनके अलावा याद रखिए Mayank Agarwal became the third fastest Indian to score thousand run in test series. किसकी बात कर रहे हैं अब हम? अब हम बात कर रहे हैं मयंक अग्रवाल की। मयंक अग्रवाल, देखिए कितनी सारी इंफॉर्मेशन है आपको याद रखने के लिए स्पोर्ट्स से। ये आपको इस वीडियो में सारा स्पोर्ट्स से रिलेटेड ही मिलेगा, ठीक है। जनवरी मंथ में जो जो स्पोर्ट्स से रिलेटेड हुआ है वो इस वीडियो में कवर्ड है सारा, एकदम वन लाइनर फॉर्मेट में, और क्वेश्चंस इससे बाहर आएंगे ही नहीं, ठीक है। चलिए मयंक अग्रवाल के बारे में पढ़ रहे थे हम। मयंक अग्रवाल क्या बने हैं? Third fastest Indian, third fastest Indian किस लिए? To score thousand runs, to score thousand runs in test, in test cricket, ठीक है। Mayank Agarwal third fastest Indian बने हैं to score thousand runs in test cricket. Vinod Kambli is the first Indian player to get thousand runs. तो जो फर्स्ट प्लेयर थे ना वो कौन थे, और the fastest player, fastest Indian player to score thousand run वो थे विनोद कांबली, ठीक है। He achieved it in fourteen innings में उनको हो गया था। और चेतेश्वर पुजारा सेकंड फास्टेस्ट है, उनको एटीन इनिंग्स लगी थी, ठीक है। और मयंक अग्रवाल ने ये नाइनटीन इनिंग्स में किया है। और आपका पुजारा को जो टाइम लगा था वो लगा था एटीन इनिंग्स। अगर मतलब ये मयंक अग्रवाल एक या दो इनिंग कम ले लेते तो इनको ये समझिए सेकंड पोजीशन पे आ जाते, ठीक है। तो एक बार जल्दी से सारा फिर से रिवाइज कर लेते हैं। Border Gavas-, Gavaskar series, Border Gavaskar series किससे रिलेटेड है ये सीरीज? ये क्रिकेट से रिलेटेड है, ठीक है। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में ये रिसेंटली हुई थी। ऑल राइट, ऑस्ट्रेलिया में ही हुई है, ये आपको याद रखना है। जो प्लेस है वो ऑस्ट्रेलिया ही रहेगी। मैन ऑफ द मैच या फिर आप याद रखिए जो एम कैप्टन रहे इंडियन क्रिकेट टीम के वो थे अजिंक्य रहाणे, ठीक है। हिस्ट्री में ये पहली बार हुआ है, मतलब हिस्ट्री रची गई थी इस बार। क्यों? क्योंकि इंडिया बत्तीस साल बाद गाबा में ऑस्ट्रेलिया को हरा के आया टेस्ट सीरीज में, ठीक है। बत्तीस साल बाद इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को पहली बार हराया है। नेक्स्ट, ये टेस्ट सीरीज हम देख ही चुके हैं। ये स्टार्ट कब हुई थी आपकी बॉर्डर आपकी बॉर्डर गावस्कर सीरीज स्टार्ट हुई थी 1967 में, ठीक है। पैट क्यूमिन्स ऑस्ट्रेलियन प्लेयर को player of the series award से सम्मानित किया गया। मुलग मेडल से जिनको सम्मानित किया गया वो है अजिंक्य रहाणे जी, ठीक है, ये कैप्टन थे इंडियन क्रिकेट टीम के। और मुलग मेडल अजिंक्य रहाणे को इसलिए मिला क्योंकि जो आपका बॉक्सिंग डे का टेस्ट था, क्रिकेट ऑस्ट्रेलियन बोर्ड ने पहले ही अनाउंस कर दिया था कि मुलग मेडल उनको सम्मानित किया जाएगा जो प्लेयर ऑफ द मैच रहेगा बॉक्सिंग डे टेस्ट का, ठीक है, तो उनको सम्मानित किया गया मुलग मेडल से। और ये मुलग मेडल जो होता है किनकी याद में जाता है या तो किनको ऑनर करने के लिए दिया जाता है, वो है जॉनी मुलग। जॉनी मुलग जो ऑस्ट्रेलियन टीम के कैप्टन रहे थे जब 1868 में इनका इंग्लैंड टूर हुआ था, तो ये वहाँ पे कैप्टन रहे थे ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम के, उनको ऑनर करने के लिए मुलग मेडल से सम्मानित किया जाता है। और इस बार पहले इंडियन को जो मिला है वो है अजिंक्य रहाणे। इनके बाद क्लेयर पोलोसेक। क्लेयर पोलोसेक का याद रखना, ये ऑस्ट्रेलियन ही है, ये पहली वीमेन बनी है to officiate at the men's test match. Men's के टेस्ट मैच में जो पहली वीमेन ने ऑफिशिएट किया वो थी क्लेयर पोलोसेक, और ये फोर्थ एम्पायर बनी थी, ठीक है, fourth umpire Claire Polosak, first women test match में, मेंस के टेस्ट मैच में जिन्होंने ऑफिशिएट किया। फिर हम नेक्स्ट देख रहे हैं मयंक अग्रवाल को। मयंक अग्रवाल ने 19 इनिंग ली और थर्ड फास्टेस्ट इंडियन बन गए हैं 1000 रन स्कोर करना इन अ टेस्ट मैच, ठीक है, मतलब एक टेस्ट सीरीज में third fastest Indian player to score 1000 run in test match, ठीक। जो टोटल उन्होंने 1000 रन, अब जैसे उन्होंने 19 इनिंग्स ली, जो फर्स्ट प्लेयर हैं जिन्होंने इंडियन प्लेयर ने 1000 रन बनाए थे टेस्ट मैचेस में सबसे जल्दी, वो है 14 इनिंग्स में विनोद कांबली जी ने, ठीक। और पुजारा ने जो 18 इनिंग ली 1000 रन बनाने के लिए टेस्ट सीरीज में, मतलब टोटल टेस्ट मैच में जैसे इनिंग्स हो गई ना, 19 इनिंग्स लगी उनको, इसको 18 इनिंग्स लगी, विनोद कांबली को 14 इनिंग लगी। फर्स्ट प्लेयर थे विनोद कांबली, सेकंड पुजारा एंड अब थर्ड बन गए आपके मयंक अग्रवाल। तो ये था आपका सब कुछ रिलेटेड स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो आपके जनवरी मंथ्स में आया है, ठीक है। तो नेक्स्ट मूव करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हम जो डिस्कस करेंगे आज वो है Yonex Thailand Open. Yonex Thailand Open जैसे आप पिक्चर में देख पा रहे हैं ये किससे रिलेटेड है, ये आपका बैडमिंटन से रिलेटेड है, ठीक है, ये आपका बैडमिंटन से रिलेटेड है योनेक्स थाईलैंड ओपन, ठीक। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि योनेक्स थाईलैंड ओपन जो आपका टाइटल होता है या फिर जो आपकी सीरीज होती है, it is related to which sport, तो ऑप्शन में बैडमिंटन आते ही आपको टिक कर देना है। Yonex Thailand Open level super thousand a badminton tournament took place at Impact Arena Bangkok Thailand. कहां पर हुआ ये, कहां पे हुआ था? ये हुआ था बैंकॉक थाईलैंड में। स्टेडियम का नाम पूछा जाएगा नहीं जो एरिना होता है, बट फिर भी एक याद रखने के लिए इम्पैक्ट एरेना में हुआ था आपका। बैंकॉक थाईलैंड में इम्पैक्ट एरेना में आपका योनेक्स थाईलैंड ओपन 2021 ऑर्गेनाइज हुआ था। All right, it is the first badminton tournament of 2021। January में हुआ है तो क्या फर्स्ट हो गया, ठीक है, फर्स्ट बैडमिंटन टूर्नामेंट ऑफ 2021, ये इंपॉर्टेंट है। First badminton tournament of 2021, it was organised by, किसने ऑर्गेनाइज कराया, कहाँ पे हुआ था? थाईलैंड में हुआ था। तो और ऑर्गेनाइज बैडमिंटन फेडरेशन है, तो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन ने बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ थाईलैंड के साथ मिलके ये टूर्नामेंट कराया। बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ थाईलैंड ने मिलके किनके साथ? बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के साथ, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के साथ मिलके आपका ये टूर्नामेंट कराया, ठीक है। फिर देख लीजिए योनेक्स थाईलैंड ओपन, योनेक्स याद रखिए एक बहुत बड़ी कंपनी है। Yonex Thailand open Bangkok Thailand में हुआ, इम्पैक्ट एरिना में हुआ, फर्स्ट बैडमिंटन टूर्नामेंट था 2021 का। बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ थाईलैंड और बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन ने मिलकर ये आपका टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज कराया, ठीक है। तो नेक्स्ट हम देख, चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम, हम कि विनर कौन-कौन रहे यहाँ पे कैटेगरीज में। जो हमारे पहले विनर रहे ना वो थे मेन सिंगल कैटेगरी में, देखते हैं मेन सिंगल कैटेगरी में जो हमारे विनर रहे वो थे विक्टर एक्सेल्सन, ठीक है। ये डेनमार्क से रहे, ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कि आपका जो विनर था मेन सिंगल कैटेगरी में वो कौन थे, वो थे विक्टर एक्सेल्सन और ये डेनमार्क से थे। जो फर्स्ट पोजीशन पर तो ये रहे, सेकंड पोजीशन मतलब रनर अप वो कौन थे, एंगस लॉन्ग, ये आपके हांगकांग से थे। अगर वीमेन सिंगल्स की बात करें, वीमेन सिंगल्स में कैरोलिना मरीन ये आपकी स्पेन से रही फर्स्ट पोजीशन पे, इन्होंने फर्स्ट पोजीशन ली। सेकंड पोजीशन पे थे टाइजू यिंग, ये आपकी ताइवान से। ऐसे ही मेन डबल्स में भी याद रखना ली लैंग और वेंग चिंग ली ताइवान से विनर रही। गोवशैम और टेंग वी क्योंग ये मलेशिया से रहे रनर अप। वीमेंस डबल्स में ही बात करें तो गिरीशिया पोली अप्रियानी रिहाउ ये आपके इंडोनेशिया से रही एंड सेकंड पोजीशन पे आपके रहे किथी करल एंड रविंडा प्रोजोंग, ये बहुत डिफिकल्ट नाम है ये तो प्रोनाउंस करना, बट जो आपको मेन याद रखने का है इसमें आप इसका स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लीजिएगा, क्योंकि जो हाईली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है ना, जिसके चांसेस ज़्यादा होते हैं पूछने के, वो है आपका विक्टर एक्सेल्सन डेनमार्क से and Angus Long Hong Kong. Second और वीमेन में कैरोलिना मरीन स्पेन और टाइजू यिंग ताइवान से। ये जो चार नाम है, ये चार नाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछना बहुत ज़्यादा कंपलसरी है, पूछा जा सकता है आपसे, तो इसको तो ज़रूर ज़्यादा नोट करके चलिएगा। बाकी नाम याद रहे ना रहे, लेकिन ये चार नाम ज़रूर याद रहने चाहिए, ठीक है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नाम। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं अपना।
तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। A F C women's Asia cup, A F C women's Asia cup. चलिए, कौन इसको वीमेंस एशिया कप को होस्ट करेगा? A F C women's Asia cup को कौन सी कंट्री होस्ट करेगी? सबसे पहली चीज तो इंडिया होस्ट कर रहा है भाई ये, ठीक है, होस्टेड बाय इंडिया। पहली चीज, सबसे पहला क्वेश्चन यही आएगा कि A F C women's Asia cup को कौन होस्ट कर रहा है? ये होस्ट कर रहा है इंडिया। दूसरा क्वेश्चन, कब होंगे A F C W women's Asia cup, कब होंगे? ये आपके होंगे 2022 में, ठीक है, 2022 में। ए एफ सी होता है आपका एशियन फुटबॉल कन्फेडरेशन, कंफ्यूज मत होना, एशियन फुटबॉल कन्फेडरेशन का वीमेंस एशिया कप इंडिया में होगा, 2022 में होगा, ठीक है। चलिए स्टेडियम का नाम बता दो, तीन स्टेडियम में होगा, कलिंगा स्टेडियम, कलिंगा स्टेडियम, दूसरा है आपका ट्रांस स्टेडिया और तीसरा है आपका डीवाई पाटिल स्टेडियम, ठीक है, डीवाई पाटिल स्टेडियम। जो आपका कलिंगा स्टेडियम है ये है भुवनेश्वर में, आपका ट्रांसस्टेडिया ये अहमदाबाद में है और डीवी पाटिल स्टेडियम ये है आपका नवी मुंबई में, ठीक। इंफॉर्मेशन, तीन क्वेश्चन हो गए अभी तक आपके। Asian federation confederation women's Asia cup 2022 में होगा, पहला क्वेश्चन कहां पे होगा, कौन होस्ट कर रहा है, इंडिया होस्ट कर रहा है, दूसरा क्वेश्चन। और Kalinga stadium, Transstadia, DY Patil stadium, इन तीन स्टेडियम में होगा, तो तीसरा क्वेश्चन, ठीक। नेक्स्ट चीज, next question, previously DY Patil stadium in Navi Mumbai was used to host the FIFA under World Cup 17 in 2017। FIFA under cup under 17 world cup जो हुआ था डीवाई पाटिल स्टेडियम में हुआ था, ठीक। रिलेटेड इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट, क्या डीवाई पाटिल स्टेडियम में आपका फीफा अंडर 17 का जो वर्ल्ड कप हुआ था वो हुआ था। ऑलराइट, एडिशनल इंफॉर्मेशन पूछा जा सकता है डीवी पाटिल स्टेडियम से रिलेटेड, ठीक। चलिए नेक्स्ट चीज देखते हैं। The qualifiers for the tournament will be held between पच्चीस, पंद्रह से 25 सितंबर 2021 में, तो अभी टाइम है ही होने में। India will also host FIFA world women's under 17 world cup in 2022। ये आया ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्या कि जो फीफा का वीमेन वर्ल्ड कप होगा ना, FIFA women's अंडर 17 वर्ल्ड कप मतलब अंडर द एज ऑफ 17 की जो वीमेन्स है उनका जो फीफा वर्ल्ड कप होगा वो कहाँ होगा? वो भी इंडिया में होगा। कितने सारे क्वेश्चन बन गए आपके, वो भी इंडिया में होगा और 2022 में ही होगा। ठीक है, तो FIFA under 17 world cup women's का और आपका एएफसी का वीमेंस एशिया कप, ये दोनों इंडिया में होंगे, दोनों 2022 में होंगे। ठीक है, चलिए अब next, Australia and New Zealand jointly, अब कुछ हम रिसेंट न्यूज देखते हैं जो इंपॉर्टेंट है। Australia and New Zealand jointly host 2023 FIFA women's world cup for football tournament. देखिए 2023 में जो फीफा वीमेन वर्ल्ड कप होगा ना, वो कहाँ पे होगा? ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड उनको जॉइंटली ऑर्गेनाइज कराएँगी। कौन कौन? ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड दोनों कब फीफा वर्ल्ड कप कराएँगी? 2023 में मिलके। ठीक, पहली चीज। दूसरी, FIFA gave the hosting right for the first 32 women's champion to Australia and New Zealand. This is the first women world cup to be hosted in the Asia Pacific region. ये भी याद रखिएगा, first world cup to be hosted in the Asia Pacific region कौन होस्ट करेगा? ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, वीमेन्स का 2023 का फीफा वर्ल्ड कप। ठीक, कंफ्यूज क्यों नहीं होना, कब बच्चे कंफ्यूज क्यों हो जाएँगे? ये है FIFA women's under 17 world cup 2023, कहां पे? इंडिया में। अंडर 17 वर्ल्ड कप जो होगा वीमेन का फीफा का, वो इंडिया में होगा 2022 में, और 2023 में आपका ऑस्ट्रेलिया और New Zealand FIFA world cup 2023 में ऑर्गेनाइज कराएँगे मिलकर। ठीक है, अगर हम बात कर लेते हैं प्रेसिडेंट की, all India, all India football federation के प्रेसिडेंट की, वो है Praful Patil. He is also a FIFA council member. Vice president है Subrata Dutta. It was founded in 1937 और जो हेडक्वार्टर रहेगा वो है दिल्ली में एआईएफएफ का। अगर हम एशियन फुटबॉल फेडरेशन की बात करें, इनके जो प्रेसिडेंट है वो है शेख सलमान बिन एल्ब्रिम अल खलीफा और जो जनरल सेक्रेटरी हैं वो है डाटो विजडन जॉन। हेडक्वार्टर रहेगा कुआलालंपुर में, मलेशिया में, और इट वाज फाउंडेड इन 1954। ठीक है, तो जल्दी से एक बार अपना सारा फिर से रिवाइज कर देते हैं इस टॉपिक से रिलेटेड कि आपको रिवीजन में हेल्प मिले। AFC women's Asia cup 2022 में होगा, इंडिया ऑर्गेनाइज करा रहा है। इन तीन स्टेडियम में होगा जिनका नाम है कलिंगा, ट्रांसएडिया और DV Patil stadium. DV Patil stadium से रिलेटेड एक और इंफॉर्मेशन की फीफा अंडर 17 का जो वर्ल्ड कप हुआ था कब, 2017 में, वो यहीं पर हुआ था।
और फीफा वीमेंस अंडर 17 जो वर्ल्ड कप होगा वो भी इंडिया में ही होगा 2022 का। इससे अलावा याद रखना कि जो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड दोनों मिलकर फीफा वर्ल्ड कप 2023 वीमेन का, आई रिपीट 2023 का FIFA women's world cup football का ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड मिलकर 2023 में ऑर्गेनाइज कराने वाले हैं। जो प्रेसिडेंट रहेंगे ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के वो हैं प्रफुल्ल पाटिल, ये फीफा काउंसिल मेंबर भी हैं। प्रेसिडेंट रहेंगी, वाइस प्रेसिडेंट रहेंगी Subrata Dutta. It was founded in 1937 और जो हेडक्वार्टर है वो है न्यू दिल्ली में। फिर अगर मैं बात करूं एशियन फुटबॉल कन्फेडरेशन की, प्रेसिडेंट रहेंगे Sheikh Salman bin Amrin Al Khalifa, general secretary Dato Winston John और जो हेडक्वार्टर कुआलालंपुर मलेशिया में, और ये 1954 में ये हेडक्वार्टर इनका बना था, मतलब AFC Asian football confederation आपकी बनी थी। ऑलराइट, तो चलते हैं आप पर नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट हम बात करेंगे इंडिया के 67 चेस ग्रैंड मास्टर की। चेस ग्रैंड मास्टर की हम बात करने वाले हैं, ठीक है। पहली चीज याद रखने की, इनका नाम इंडिया के 67th ग्रैंड मास्टर बने हैं ये। कौन? लियोन मेंडोंका। लियोन मेंडोंका ये सिर्फ 14 साल के हैं, 14 इयर्स इनकी एज है। लियोन मेंडोंका ये 67th चेस ग्रैंड मास्टर बने हैं, याद रखना, 67th grand master of India, ठीक है। 67th ग्रैंड मास्टर बने हैं, ये है इंडिया के, ठीक। फिर इनसे रिलेटेड क्या नाम या चीज याद रखनी है, ये गोवा से हैं। लियोन मेंडोंका फोर्टीन चौदह साल के हैं, ये 67th ग्रैंड मास्टर बने हैं, ये इंडियन हैं, ठीक। फिर 14 year old Leon Mendonca from Goa became the India's 67th chess grandmaster after winning his third and final norm at the Vergani Cup, Italy. Mendonca is only the second GM from Goa. ये गोवा से ना सेकंड जीएम है। गोवा से मतलब गोवा में जो बच्चे हैं उन सब में जो लोग हैं उनमें से ये सेकंड ग्रैंड मास्टर बने हैं। दूसरी चीज, he became the twenty ninth youngest grand master in the world. Twenty ninth grand master या फिर twenty ninth youngest grand master, मतलब इनसे पहले यंग रह चुके हैं, ठीक है, youngest grand master in the world. Sergey Karjakin of Russia holds the record for the youngest grand master. तो अगर मैं यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर की बात करूं, ये तो 29 थे, लेकिन जो फर्स्ट पोजीशन पे रहे हैं यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर वो कौन है? वो है सर्गे कार्जकिन।
सर्गे कार्जकिन ये आपके क्या रहे हैं, रशिया से हैं। और जो ये ग्रैंड मास्टर बने थे ये सिर्फ 12 साल की उम्र में बन गए थे। 12 इयर्स और 7 मंथ की एज में इन्होंने ग्रैंड मास्टर का टाइटल हासिल कर लिया था। और जो हमारे इंडियन गोवा से लियोन मेंडोंका है ये अभी 14 साल के हैं, ठीक है। तो ये कौन सी पोजीशन पे आए, twenty ninth youngest grand master, confuse नहीं होने का बिल्कुल भी। जो और गोवा से सेकंड है तो जो गोवा से फर्स्ट रहे थे वो थे Ivana Maria Furtado. All right, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। GM is a title awarded by FIDE International Chess Federation. जो ग्रैंड मास्टर का आपका टाइटल होता है ना, ये कौन प्रोवाइड करता है, ये दिया जाता है फाइड के द्वारा, F I D E. FIDE जो होता है ये आपका होता है इंटरनेशनल चेस फेडरेशन है, इंटरनेशनल चेस फेडरेशन है। It is the highest title a chess player can obtain apart from world champion, ठीक है। ग्रैंड मास्टर जो आपका टाइटल होता है ये हाईएस्ट टाइटल है जो आप वर्ल्ड टाइटल या वर्ल्ड चैंपियन के अलावा जो आप एक चेस प्लेयर होल्ड कर सकता है। ऑलराइट, की पॉइंट्स जो याद रखने के हैं वो आपके होंगे, in order to qualify, in order to qualify for the title of GM, GM के टाइटल के लिए क्वालिफाई होने के लिए एक प्लेयर को मस्ट अचीव 3 grand master norms in the events covering a minimum of 27 game. दो सौ सत्ताईस, अ, टोटल 27 गेम्स में से 3 ग्रैंड मास्टर नॉर्म्स उनके पास होने चाहिए अगर उनको ग्रैंड मास्टर टाइटल के लिए कंपीट करना है या क्वालिफाई करना है। Leon Mendonca achieved his first norm at Riga chess grand master round robin October 2020 में। सेकंड उन्होंने फर्स्ट संडे को जीता बुडापेस्ट में, और जो फाइनल वन उन्होंने वर्गानी कप जीता इटली में। ये वर्गानी कप हम रिसेंटली पढ़ भी चुके हैं, दिसंबर 2030 को, 30 दिसंबर 2020 में इटली में वर्गानी कप मिला था किनको, लियोन मेंडोंका, और ये गोवा से हैं। He is the first, he finished second at the Vergani Cup in the Baselga de Gappa with 6.5 behind Ukraine's Vitaly Branditsky. फिर नेक्स्ट हम देखेंगे इंडियन के इंडियाज ग्रैंड मास्टर, जो इंडिया में ग्रैंड मास्टर रहे हैं। पहले जो इंडिया में ग्रैंड मास्टर, जो यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर रहे हैं ना, वो है गुकेश डी। गुकेश डी इंडिया के youngest and second youngest grand master in the world है। He achieve the feat in the 2019 और ये 12 साल 7 महीने और 17 दिन के थे जब इनको ग्रैंड मास्टर का टाइटल मिला। ये इंडिया के यंगेस्ट और second youngest grand master in the world है। First grand master from India जो रहे थे वो विश्वनाथ आनंद रहे थे 1988 में। ये चीज याद रखने की है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। 1988 में विश्वनाथ आनंद आपके first grand master of India थे, पहले ग्रैंड मास्टर इंडिया के। गुकेश डी आपके यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर हैं इंडिया, ओ, इंडिया के यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर हैं और वर्ल्ड के सेकंड यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर हैं, ठीक है।
Second youngest grand master in the world. फिर अगर रिसेंटली और कुछ न्यूज़ देखें हम इसी टॉपिक से, 6 जुलाई 2020 को 23 साल के G Akash from Chennai Tamil Nadu became the India 66 grand master with a rating of 2495। ठीक है, ये थी। फिर अगर हम बात करें इंटरनेशनल चेस फेडरेशन के जो प्रेसिडेंट रहे वो थे अकाडी डोवोकोरिच और जो हेडक्वार्टर था वो था लॉसेन स्विट्जरलैंड में। ठीक है, तो एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं इसको। अच्छा क्वेश्चन है, अच्छे क्वेश्चन बनेंगे इस टॉपिक से, मस्ट नो होना चाहिए ये। तो जो हमारे ग्रैंड मास्टर बने हैं इस बार रिसेंटली, उनकी बात करेंगे हम, वो है लियोन मेंडोका। ये आपके सिक्सटी सेवेंथ ग्रैंड मास्टर हैं, ये सिर्फ 14 साल के हैं, ये गोवा से हैं और ये गोवा से जो ग्रैंड मास्टर बने हैं वो सेकेंड पर्सन है। ये ट्वेंटी नाइन्थ यंगेस्ट पर्सन बने हैं ग्रैंड मास्टर। ये 12 साल की एज में इन्होंने, जो ये 14 साल की एज में इन्होंने ग्रैंड मास्टर का टाइटल हासिल कर लिया था। जो फर्स्ट पर्सन था, जो मतलब youngest ever grand master title जिन्होंने होल्ड किया है, वो है सर्गे कजाक्रिन। ये रशिया से हैं और इनकी जो उम्र थी जब इन्होंने ये ग्रैंड टाइटल, ग्रैंड मास्टर का टाइटल अपना लिया था, तब ये 12 साल और 7 महीने के थे। ठीक है, फिर अलग चीज याद रखना कि जो ग्रैंड मास्टर टाइटल है, आपको याद रखना इसको लेने के लिए, इसको अचीव करने के लिए आपको कम से कम 3 ग्रैंड मास्टर नॉर्म्स में होना चाहिए, 3 ग्रैंड मास्टर नॉर्म्स। ठीक है, और 27 गेम्स होते हैं, उनमें से 3 ग्रैंड मास्टर नॉर्म्स आपके पास होने चाहिए। लियोन मेंडाका ने पहला नॉर्म आपका रीगो गेम्स में लिया, दूसरा उनको मिला बुदापेस्ट में और जो तीसरा मिला वर्गानी कप में। वर्गानी कप में उनकी जो रैंक रही थी वो सेकंड रही और जो फर्स्ट पोजीशन पे आए थे वो थे यूक्रेन के विटाली ब्रेंडिस्की। ठीक, फिर अगर हम इंडियन ग्रैंड मास्टर्स की बात करें तो इंडिया में जो ग्रैंड मास्टर रहे थे वो थे गुकेश डी। ये इंडिया के यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर हैं और ये वर्ल्ड के सेकंड यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर हैं। ठीक है, he achieve this age in 2019, जब ये 12 साल 7 महीने और 17 दिन के थे तब इन्होंने ये ग्रैंड मास्टर का टाइटल अचीव किया था। जो फर्स्ट ग्रैंड मास्टर रहा इंडिया का वो थे विश्वनाथ आनंद जी। ये दो उन्नीस सौ एटी एट में इनको ग्रैंड मास्टर का टाइटल हासिल हुआ था। फिर अगर मैं बात करूं प्रेसिडेंट की इंटरनेशनल चेस फेडरेशन के, वो थे अकारे डोकोवरिच और हेडक्वार्टर्स रहा लोजेन स्विट्जरलैंड में। ऑलराइट, चलिए फिर नेक्स्ट देखते हैं। ये तो था हमारा चेस से रिलेटेड। नेक्स्ट और आज का जो हमारा लास्ट टॉपिक रहेगा वो है आपका Indo Tibetan border police wins 10th national ice hockey championship in Gulmarg. मतलब आइस हॉकी चैंपियनशिप की हम बात करने वाले हैं। आइस हॉकी चैंपियनशिप।
ठीक है, आइस हॉकी चैंपियनशिप की हम बात करने वाले हैं। किन्होंने इस चैंपियनशिप में विजय हासिल करी, मतलब कौन जीता? इंडो तिब्बतन बॉर्डर फोर्स, पहली चीज Indo Tibetan border force, Indo Tibetan ITBP, इसको ये भी कह देते हैं इंडियन फोर्स कह लीजिए या फिर Indo Tibetan border police, ITBP। इन्होंने आपकी tenth national ice hockey association या tenth ice hockey association of India को जीता। कौन सा? Tenth national ice hockey championship को इन्होंने जीता, आईटीबीपी याद रखिएगा। ठीक है, दूसरी चीज आईटीबीपी ये जो गेम हुए थे नेशनल आइस हॉकी गेम्स, कहां पर हुए थे? गुलमर्ग में हुए थे। ठीक है, गुलमर्ग में हुए थे, याद रखिएगा। The event was held in January and was organised by IHAI। IHAI ने ऑर्गेनाइज कराया था। अब IHAI की फुल फॉर्म भी आपको पता होनी चाहिए, पूछा जा सकता है। IHAI होता है आपका ice hockey, ice hockey association of India. ये ऑर्गेनाइज कराया गया था ice hockey association of India द्वारा। हुआ कहां पे था? गुलमर्ग में हुआ था। Tenth national ice hockey championship जीती किसने? ये जीती आईटीबीपी, जो कि है इंडो तिब्बतन बॉर्डर फोर्स या इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस द्वारा ये जीती गई। ठीक है, याद रखिएगा अगर हम इससे रिलेटेड ही कुछ इंफॉर्मेशन पढ़ते हैं, जैसे कि IT around eight ice hockey teams including teams from Delhi, Maharashtra, Indian Army participated in this championship. मतलब दिल्ली से, महाराष्ट्र से, इंडियन आर्मी की इन अलग से टोटल आठ टीम्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। ठीक है, इस आइस हॉकी चैलेंज में। फिर ITBP is one of the India's primary border patrol organisation. जैसे मैंने बोला आईटीबीपी आपकी इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस होती है, तो ये प्राइमरी बॉर्डर पेट्रोल ऑर्गेनाइजेशन आपकी। It is responsible for managing India's borders along China Tibet autonomous region. It is one of the seven central armed forces of India CAPF। जो सात सेंट्रल फोर्सेज ऑफ इंडिया उनमें से एक आईटीबीपी है आपकी। फिर अगर मैं ice hockey association of India की बात करूं, जो है IHAI, हमने देखा इन्होंने ही आपका ये ice hockey national ice hockey championship organise कराई थी गुलमर्ग में। इनके जो जनरल सेक्रेटरी हैं वो हैं हरजिंदर सिंह, और जो हेडक्वार्टर रहेगा इसका IHAI का, ये रहेगा आपका न्यू दिल्ली में। ऑलराइट, तो एक बार जल्दी सी हम अपने सारे रिवाइज कर देते हैं वापस जो जो आज हमने आपको पढ़ाया।
स्टार्ट करते हैं गावस्कर बॉर्डर सीरीज से, ठीक है। गावस्कर बॉर्डर सीरीज आपका किसने, कौन से गेम से रिलेटेड है? ये क्रिकेट से रिलेटेड है। ये इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुआ था और ऑस्ट्रेलिया में ही हुआ है ये आपका। अजिंक्य रहाणे जो कैप्टन रहे इंडियन के इस बार, क्योंकि विराट कोहली को एक ही टेस्ट मैच खेल के वो रेस्ट पे चले गए थे, ठीक है। इसी में इन सीरीज के दौरान ही हिस्ट्री बनी कि इंडिया ने 32 साल में पहली बार ऑस्ट्रेलिया को गाबा में जाके हराया है, ठीक है। ये सीरीज आपकी एक टेस्ट सीरीज है अगर पूछा जाए। ये स्टार्ट कब हुई थी? 1960, 1996 में और 1997 में ये स्टार्ट हुई थी। पैट क्यूमिन्स, पैट क्यूमिन्स याद रखना आपके प्लेयर ऑफ द सीरीज रहे हैं। पैट क्यूमिन्स ऑस्ट्रेलियन प्लेयर हैं और ये प्लेयर ऑफ द सीरीज रहे। फिर अगर हम बात करें मुलग मेडल की, मुलग मेडल दिया गया, मुलग मेडल दिया जाता है जॉनी मुलग की याद में, उनको ऑनर करने के लिए। Johnny Mullagh Australian cricket team के कैप्टन रहे हैं 1868 में जब ये मैचेस स्टार्ट हुए थे पहली बार, और उनका जो पहला मैच था वो अगेंस्ट था किनके? इंग्लैंड के, ना 1868 याद रखिएगा, ठीक है। और जॉनी मुलग कैप्टन रहे आपके ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम के। फिर मुलग मेडल मिला किसको पहली बार इंडियन में से, इंडियन जो प्लेयर को मिला है पहली बार वो है अजिंक्य रहाणे। और ये बोला गया था ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट बोर्ड के द्वारा कि जो बॉक्सिंग डे क्रिकेट मैच का, जो बॉक्सिंग डे का मैच होगा टेस्ट, उस दिन जो प्लेयर ऑफ द मैच रहेगा उनको ये मुलग मेडल से सम्मानित करेंगे, और वो अजिंक्य रहाणे रहे। फिर क्लेयर पोलोसेक के बारे में याद रखिए, ये ऑस्ट्रेलिया से हैं, ये first women to officiate at men's test match, जो मेंस टेस्ट में पहली ऑफिशियल क्रिकेट वो वीमेन रही वो थी क्लेयर पोलोसक। पोलोसक ये आपके ऑस्ट्रेलिया से ही हैं और ये फोर्थ एम्पायर थी, ठीक है। अगर पूछा जाए तो क्लेयर पोलोसेक आपकी कौन सी एम्पायर रही थी मेंस क्रिकेट टेस्ट मैच में, तो वो फोर्थ एम्पायर रही थी। फिर अगर हम पढ़ें मयंक अग्रवाल के बारे में, मयंक अग्रवाल ने थर्ड फास्टेस्ट क्रिकेट इंडियन बने हैं, थर्ड, थर्ड फास्टेस्ट इंडियन बने हैं to score thousand run in a test match, ठीक है। उन्होंने 19 इनिंग्स लगाई 1000 रन बनाने के टेस्ट मैच में। जो फर्स्ट प्लेयर थे वो थे विनोद कामली इंडिया के, उन्होंने 14 इनिंग्स ली थी, और जो सेकंड पर्सन थे वो थे पुजारा, उन्होंने 18 इनिंग्स ली थी 1000 रन बनाने के लिए टेस्ट मैच में। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे योनेक्स थाईलैंड ओपन 2021 की हम बात करेंगे। ये आपका बैडमिंटन से रिलेटेड है, ये बैंकॉक थाईलैंड में हुआ था, ठीक है। बैंकॉक थाईलैंड में भी इंपैक्ट एरिना जो कोर्ट था वहां पे हुआ था। ये आपका पहला बैडमिंटन टूर्नामेंट है 2021 का। बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ थाईलैंड और बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन ने मिलकर ये टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज कराया था। फिर अगर हम बात करें विनर्स की तो विक्टर एलेक्सन डेनमार्क के पहले मेन सिंगल्स की बात करें तो विक्टर एलेक्सन डेनमार्क की फर्स्ट पोजीशन और एंगस लॉन्ग सेकंड पोजीशन पर रहे हांगकांग के। वीमेंस की बात करें तो कार्लोन, कैरोलिना मारिन ये स्पेन की रही फर्स्ट पोजीशन पे और ताई जू यिंग आपके ताइवान की सेकंड पोजीशन पे रही। इंपॉर्टेंट आपको यही चार नाम याद रखने हैं। मैन डबल्स वगैरह आप पढ़ सकते हैं, बट चांसेस हाई यही रहेंगे कि आपके मैन सिंगल्स और वीमेन सिंगल्स से ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट की तरफ।
नेक्स्ट है हमारा AFC women's Asian cup. AFC women's Asian cup की अगर हम बात करें, ये इंडिया ऑर्गेनाइज कराएगा, 2022 में होगा ये एशियन कप, ठीक है। एशिया का आपका याद रखिए इंपॉर्टेंट है, इसको एशियन लिखिए। AFC women Asian cup India organise कराएगा, 2022 में कराएगा। कहां पे कराएगा? कलिंगा स्टेडियम, ट्रांस स्टेडिया स्टेडियम और डीवाई पाटिल स्टेडियम में ये ऑर्गेनाइज होंगे, इन तीन स्टेडियम में। डीवाई पाटिल स्टेडियम से एक इन्फॉर्मेशन याद रखिएगा कि जो FIFA world cup, FIFA under 17 world cup हुआ था 2017 में, वो डीवाई पाटिल स्टेडियम में ही हुआ था। फिर याद रखिएगा कि फीफा वीमेन का जो अंडर 17 का वर्ल्ड कप होगा, ये भी इंडिया ही ऑर्गेनाइज कराएगा और ये 2022 में कराएगा, ठीक है। फिर अगर मैं बात करता हूं आपसे कुछ न्यूज, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड भी आपको नाम याद रखना है। अगर फीफा वीमेंस वर्ल्ड कप से पूछा जाए कि 2023 का फीफा वीमेंस वर्ल्ड कप कौन ऑर्गेनाइज कराएगा, ये ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड कराएंगे, 2023 में कराएंगे, ठीक है। ये पहला वीमेंस फीमेंस का फर्स्ट फीमेल का वर्ल्ड कप होगा जो एशिया पैसिफिक रीजन में होगा, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड करा रहा है, ठीक है। फिर ये आप याद रखिएगा, ये आपके ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के और एशिया फुटबॉल फेडरेशन कन्फेडरेशन के कुछ प्रेसिडेंट और हेडक्वार्टर्स की बात कर रहे हैं हम। नेक्स्ट है हमारा चेस ग्रैंड मास्टर की हम बात करेंगे। चेस ग्रैंड मास्टर जो इंडिया से अभी 67 चेस ग्रैंड मास्टर बने हैं वो है लियोन मेंडोंका। लियोन मेंडोंका आपके 14 साल के हैं और ये गोवा से सेकंड पर्सन बने हैं जो ग्रैंड मास्टर बने हैं, ठीक है। ये twenty ninth youngest grand master है, मतलब all over the world twenty ninth youngest grand master बने हैं। जो फर्स्ट यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर थे वो थे सर्गे कार्स्टीन, ये रशिया के हैं और ये 12 साल 7 महीने के थे जब इनको ग्रैंड मास्टर का टाइटल मिला, ठीक है। ग्रैंड मास्टर टाइटल हासिल करने के लिए, जो क्वालिफाई करने के लिए आपको कम से कम 3 ग्रैंड मास्टर नॉर्म्स में पूरा होना चाहिए, मिनिमम ऑफ 27 गेम्स में से, ठीक है। लियोन मेंडोंका का जो पहला नॉर्म था वो था रीगो चेस में, सेकंड रहा आपका बुडापेस्ट में, और जो थर्ड रहा फाइनल वन वो था वर्गानी कप। वर्गानी कप ने उन्होंने सेकंड पोजीशन हासिल करी और जो फर्स्ट रहे थे वो थे यूक्रेन के विटाली ब्रेंडिस्की, ठीक है। फिर अगर मैं इंडिया के ग्रैंड मास्टर्स की बात करूं तो गुकेश डी इंडिया के यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर हैं और सेकंड यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर हैं ये वर्ल्ड में। इन्होंने जो टाइटल हासिल किया था ये 12 साल 7 महीने और 17 दिन के थे जब इन्होंने ये टाइटल हासिल किया था, ठीक है। और द फर्स्ट जो ये तो है यंगेस्ट और second youngest Gukesh D. India के जो फर्स्ट ग्रैंड मास्टर हैं, जिन्होंने फर्स्ट पर्सन रहा इंडिया से जिन्होंने ग्रैंड मास्टर का टाइटल अचीव किया, वो था विश्वनाथ आनंद और ये 1988 में इन्होंने अचीव करा था, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा। और जो इंडिया के 66, इससे पहले भी 67 तो अभी हमने देखा अभी हमारे मेंडोंका जी बने हैं, लेकिन जो 66 बने थे वो थे grand master with a rating of 2497, वो थे आपके कौन? Akash ji, Akash from Chennai. 67th Mendonca, 66th भी इंडिया से थे जी आकाश मेंडोंका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं अपना।
नेक्स्ट है हमारा और आज का लास्ट टॉपिक रहेगा, वो है हमारा ice hockey championship. Ice hockey championship आपकी जो जीता है इस बार वो जीती है, याद रखिएगा ITBP, Indo Tibetan border police, ठीक है। ये tenth national ice hockey championship रही थी, गुलमर्ग में हुई थी। कराई किसने थी? ये कराई थी आपकी IHAI ने, ice hockey association of India के द्वारा कराई गई थी। इसमें आठ टीम्स ने पार्टिसिपेट किया, ये याद रखिएगा। और जीता कौन है? ITBP, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज थी याद रखने के लिए, बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं। तो फ्रेंड्स ये था आज का हमारा सेशन। अगर पसंद आया तो लाइक बटन को ज़रूर दबाना, इस वीडियो के लिंक को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें भी पता लग सके कि Current Affairs हम कितने अच्छे तरीके से आपको प्रिपेयर कराते हैं और कितना अच्छा चैनल है हमारा AffairsCloud। आप अगर नए हैं इस चैनल पे, आपने हमारी वीडियोस पहली बार देखी हैं तो जाके सब्सक्राइब बटन ज़रूर दबाइएगा, हमें बहुत मोटिवेशन मिलती है इस चीज़ से। और अगर आपके कोई भी डाउट है, आपको किसी भी चीज़ से डाउट आ रहा है, आपको हमारी एप्लीकेशन में डाउट आ रहा है, आपको वहाँ पे कोई हमारे कोर्सेज परचेज करने में दिक्कत आ रही है, आपको PDF टाइमली नहीं मिल पा रही है उधर, या आपको कोई भी डाउट है तो आप इस नंबर पे कॉल कीजिएगा, हमारी टीम आप तक ज़रूर पहुंचेगी और जल्द से जल्द आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में हेल्प करेगी। So guys that's all for the day. Vikas signing off.